दोस्तों, bihar police madhya nishedh sipahi भर्ती परीक्षा का रिजल्ट आ गया है। लिखित परीक्षा का रिजल्ट अभी कुछ ही मिनट पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। और इसके बारे में देखिएगा दोस्तों, तो कल ही आप लोगों को बताए थे कि आज जो है 10 जुलाई को रिजल्ट जारी किया जाएगा, तो फाइनली रिजल्ट आ गया है। यानी दोस्तों, हम आप लोगों को जब भी कोई भी जानकारी देते हैं हंड्रेड परसेंट सही जानकारी देते हैं, चाहे भर्ती को लेकर हो, एग्जाम डेट को लेकर हो, रिजल्ट को लेकर हो। अब यहाँ पर रिजल्ट तो आ गया, लेकिन कट ऑफ कितना क्या गया है, तो चलिए कट ऑफ के बारे में भी आप सभी को बताने वाले हैं। और अभी क्या है दोस्तों, इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट वाले जो नए छात्र हैं या फिर अगर आप पुराने छात्र हैं, तो इस बार csbc में बड़ा बदलाव हुआ है। पहले ये csbc की ओर से नहीं किया जाता था, तो क्या कुछ हुआ है चलिए देखिए वीडियो को, फिर आपको सब कुछ क्लियर समझ में आ जाएगा। अगर आप सीरियस स्टूडेंट हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़रूरी है। आप सभी चीज़ों के बारे में समझ लीजिएगा क्या कुछ बदलाव हुआ है, तो फिर आपके साथ दिक्कत नहीं होगा। और ये जो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाले भर्ती है, अगर उसमें आप फिर यही गलती कर दीजिएगा तो फिर आपको मौका ही नहीं मिलेगा, क्योंकि अब वैकेंसी के लिए आपको अगले दो तीन साल इंतज़ार करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चलिए सभी चीज़ों के बारे में देखिए। पहली बात तो आप कट ऑफ के बारे में जानना चाहते हैं, तो ये जो वैकेंसी है दोस्तों बहुत ही कम पदों पर छः सौ नवासी पदों पर दिया गया था, जो कि एक्साइज डिपार्टमेंट से संबंधित है, madhya nishedh sipahi का। तो यहाँ पर लिखित परीक्षा का परिणाम जारी किया गया है। तो कट ऑफ कितना क्या गया है सभी चीज़ों को लेकर आपको क्लियर करने वाले हैं कि करके। तो चलिए देखिए, तो यहाँ पर पहली बात देखिएगा तो छः सौ नवासी पदों पर बारह नवंबर दो हज़ार बाईस को विज्ञापन पब्लिश किया गया था। और ये जो परीक्षा होने वाली थी उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को, अभी तक ये फाइनल भी हो गया रहा था। जब भी madhya nishedh का भर्ती दिया जाता है, पिछला भर्ती देखिएगा तो चार महीने में ही कंप्लीट कर लिया गया था। तो यहाँ पर क्या हुआ कि बीस तारीख को चेयरमैन ही चेंज हो गए, तो फिर ये डेट को स्थगित कर दिया गया, फिर नए चेयरमैन आए। फिर आप सभी को पता ही है कि दो महीने समझने में ही सारा कुछ लग जाता है, नई प्रक्रिया। तो इस परीक्षा में क्या हुआ था दोस्तों कि पहली बार जैमर लगाया गया था और रिपोर्टिंग टाइम कम किया गया था, नौ बजे तक ही आप एग्जाम हॉल में प्रवेश कर सकते हैं। अभी जो bihar police का इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाला भर्ती है तो उसमें भी यही होने वाला है। परीक्षा दस से बारह बजे के बीच में होगा और सेकेंड पाली दो बजे से चार बजे। तो सेकेंड पाली में आप एक बजे तक ही एग्जाम हॉल में प्रवेश कर पाइएगा और फर्स्ट पाली में नौ बजे तक ही। इसके बाद एक और नया चीज़ यहाँ पर बदलाव हो, इस बार दोस्तों तेरह हज़ार दो सौ छिहत्तर कैंडिडेट सीधे सीधे बाहर हो गए हैं। अब आप bihar police वाले में देखिएगा तो bihar police में लगभग डेढ़ लाख कैंडिडेट सीधे सीधे बाहर होने वाले हैं। तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है। पहले ये गलती csbc की ओर से माफ़ कर दिया जाता था, इस बार कोई माफ़ी नहीं, सीधे बाहर किया गया है। तो अगर आपका रिजल्ट नहीं आया, अच्छा क्वेश्चन बना होगा, तो हो सकता है कि आप भी ये तेरह हज़ार दो सौ छिहत्तर के अंतर्गत आ गए होंगे। तो यहाँ पर क्या कुछ है सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर देखिए।
तो यहाँ पर देखिएगा उक्त विज्ञापन के क्रम में चौदह हज़ार चौदह मई 2023 को तीन लाख पैंसठ हज़ार दो सौ पंद्रह अभ्यर्थियों का एडमिट कार्ड जारी किया गया था। ये हो गया और अभ्यर्थियों की लिखित परीक्षा आयोजित की गई। लिखित परीक्षा में कुल दो लाख उनहत्तर हज़ार तीन सौ सत्तर। तो ये जो भी ऑफिशियल डाटा ये आपको पहले ही हम आप लोगों को बताए थे कि इसमें जो अभ्यर्थी है तीन लाख पैंसठ हज़ार है, तो आप देखिएगा यहाँ पर सब कुछ यही है। और देखिएगा तो 207 अभ्यर्थी कदाचार के आधार पर अयोग्य घोषित किए। ये वैसे अभ्यर्थी हैं जो ब्लूटूथ अन्य माध्यमों से चीटिंग करते हुए पकड़ाए हैं। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर तो तेरह हज़ार दो सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों को उत्तर पुस्तिका का गलत अपूर्ण सूचना अंकित करने के कारण अभ्यर्थिता रद्द की गई और दो लाख पचपन हज़ार आठ सौ सतासी अभ्यर्थियों को उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन किया गया। अब आप में से बहुत सारे ऐसे छात्र रहते हैं जिसको वीडियो बनाकर देते हैं तो सोचते हैं कि हमें तो सब कुछ पता ही है। एग्जाम से पहले आप सभी को अच्छे से बत, सारा कुछ बताते हैं कि csbc में कैसे क्या O M R sheet fill up करना है। ये जो तेरह हज़ार दो सौ छिहत्तर है ओ एम आर सीट में ही गलती कर लिया। ओ एम आर सीट में क्या क्या गलती, अब अटेंडेंस करना भूल जाते हैं, सिग्नेचर अटेंडेंस सीट पर सिग्नेचर करना भूल जाते हैं। इसके अलावा देखिएगा तो रोल कोड, रोल नंबर गलत तरीके से फिलअप कर लेते हैं। रोल कोड तो नहीं होता यहाँ पर, रोल नंबर और क्वेश्चन बुकलेट। तो ये सब में अगर आप थोड़ा भी गलती कीजिएगा तो पहले क्या होता था कि मैनुअली चेक कर लिया जाता होगा, लेकिन इस बार देखिएगा तो इतने अभ्यर्थी रिजेक्ट हो गए हैं, आप सोच सकते हैं। और इसमें से मैक्सिमम स्टूडेंट ऐसे होंगे जिसका अच्छा बना होगा, अस्सी प्लस भी बना होगा, लेकिन अस्सी प्लस बनाने का क्या मतलब, अब जब आप सीधे रिजेक्ट हो गए हैं तो आपको बिहार पुलिस में ऐसी गलती नहीं करना है। हम आप लोगों को जो भी वीडियो बनाकर देते हैं उसको सीरियस रूप से देखिए, हर वीडियो आपके काम का रहता है और आप उसको हल्के में ले लेते हैं। एग्जाम से पहले भी आप लोगों को सारा कुछ दिखाते हैं तो ओ एम आर सीट ऐसे आएगा, ऐसे आपको फिलअप करना है। ओ एम आर सीट में राइटिंग भी लिखना रहता है, नहीं लिखते हैं फिर आप देखिएगा ये गलती करके फिर बाहर हो जाते हैं। तो बिहार पुलिस वाले में आपको नहीं करना है। आप सोच सकते हैं कि यहाँ पर ढाई लाख में ही तेरह हज़ार अभ्यर्थी रिजेक्ट हुए हैं, उस अनुसार देखिएगा तो अठारह लाख में कितना बाहर होंगे, लगभग डेढ़ लाख अभ्यर्थी ओ एम आर सीट ही गलत फिलअप करके बाहर हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो दो लाख पचपन हज़ार आठ सौ सतासी अभ्यर्थियों का ओ एम आर सीट का स्कैनिंग किया गया है और यहाँ पर रूल है वैकेंसी का पाँच गुना, तो वैकेंसी छः सौ नवासी है तो छः सौ नवासी का पाँच गुना चौंतीस सौ प्लस कैंडिडेट का फिजिकल के लिए रिजल्ट दिया। अब आप ये जानना चाह रहे होंगे फिजिकल कब होगा, यहाँ पर देखिएगा अगले चरण में अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र के सत्यापन के साथ साथ फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट में दौड़, गोला फेंक, ऊंची कूद है। दौड़ में पचास अंक है, गोला फेंक में पच्चीस अंक है, ऊंची कूद में पच्चीस अंक है। तो इस तरह से हो गया टोटल सौ अंक। और आप सभी कमेंट करके ये बताइए कि आपका रिजल्ट हुआ है या नहीं, आपका कितना क्वेश्चन सही था, आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। ये हो गया। अब अगला चरण जो है फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट से संबंध में आपको बाद में सूचना दी जाएगी कब होगा। इन सभी चीज़ों को लेकर आपको इसी वीडियो में सारा कुछ बताने वाले हैं। तो यहाँ पर सीट देखिएगा छः सौ नवासी कैटेगरी वाइज इस अनुसार सीट है। वैकेंसी का पाँच गुना यहाँ पर रिजल्ट है। किस कैटेगरी में कितना क्या रिजल्ट हुआ है सभी का डिटेल्स यहाँ पर देख सकते हैं।
कुल रिजल्ट जो है दोस्तों चौंतीस सौ पैंतालीस, यानी कि पूरा पूरी यहाँ पर पाँच गुना दिया गया। ये नहीं है कि सौ दो सौ एक्स्ट्रा या ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपका कट ऑफ के बराबर भी मार्क्स होगा, अगर मान लीजिए यहाँ पर इक्यासी या अस्सी कट ऑफ गया है तो उस कंडीशन में अस्सी वाले भी बाहर हुए हैं। अब डेट ऑफ बर्थ के कारण से छाटा गया, क्योंकि यहाँ पर अस्सी बहुत सारे स्टूडेंट, हज़ारों ऐसे स्टूडेंट होंगे जिसका नंबर होगा, लेकिन यहाँ पर रिजल्ट तो सीमित ही आना है। इस कारण से क्या होता है कि जिसका यहाँ पर दो अभ्यर्थियों का मार्क्स समान रहने के कंडीशन में डेट ऑफ बर्थ देखा जाता है, जिसका उम्र अधिक होता है उसको ले लिया जाता है, कम वालों को छांट दिया जाता है। कम वालों को इसलिए छांटा जाता है, उसके लिए दोबारा मौका है, नेक्स्ट वैकेंसी का मौका है। ये होता है सिर्फ बराबरी के कंडीशन में। अगर अस्सी कट ऑफ गया है तो अगर आपका इक्यासी मार्क्स आया है तो डेट ऑफ बर्थ से कोई मतलब नहीं। तो इसलिए आप सभी को इतनी बेहतरीन तैयारी करना है कि आपका कट ऑफ से अधिक मार्क आए। अभी इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे वाले पोस्ट में देखिएगा दोस्तों, तो हम आप लोगों को ऐसी तैयारी करवा रहे हैं कि जिससे आपका कट ऑफ से पाँच दस नंबर अधिक ही आए। ये नहीं कि आप बॉर्डर लाइन पर आइएगा फिर छंट जाइएगा और फिर ऐसे भर नहीं सिलेक्शन होगा तो फिर तैयारी का मतलब क्या। तो इसलिए आप सभी को क्या करना है, Bihar police target batch application पर शुरू है। कोर्स का प्राइस आप लोगों की रिक्वेस्ट पर बहुत ही कम रखें हैं जिससे सभी स्टूडेंट परचेज कर पाए। तो आप सभी जाइए फटाफट ज्वाइन कर लीजिए और बेहतरीन तैयारी में लग जाइए। अभी से अगर आप तैयारी कीजिएगा इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे में आपका एक सीट पक्का होगा। अगर इसमें आपका रिजल्ट नहीं हुआ है तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि रिजल्ट ही बहुत कम आया है। पैंतीस सौ रिजल्ट आया, आप देख ही रहे हैं कि तीन लाख अभ्यर्थी है, एक प्रतिशत कैंडिडेट का रिजल्ट आया है, यानी सौ में से मात्र एक कैंडिडेट का रिजल्ट आया है, तो उसमें कैसे क्या रिजल्ट होगा। यहाँ पर जितने भी सेलेक्टेड कैंडिडेट है सभी का यहाँ पर आप रोल नंबर देख सकते हैं। रोल नंबर सेवन फाइव से शुरू है, पचहत्तर से इस तरह हो गया। अब लास्ट में यहाँ पर आइएगा तो यहाँ पर ये तो आप देख लिए कि क्या कुछ बदलाव हुआ है। यहाँ पर तेरह हज़ार देखिएगा तो सीधे अभ्यर्थी जो है बाहर हो गए हैं। तो ऐसी गलती आपको नहीं करना। हम सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को बताते रहते हैं, तो उसको अच्छे से निर्देश को फॉलो कीजिए आप सभी, जिससे बाहर ना हो जाए। और ये रोल नंबर देखिएगा तो असेंडिंग ऑर्डर यानी कि बढ़ते क्रम में है, ये मेरिट अनुसार नहीं है, बस सीरियल वाइज है। जैसे दस हो गया, दस के बाद अगला अगर पंद्रह सेलेक्टेड है तो पंद्रह उसका इस तरह से दिया हुआ है। अब आप लोगों का फिजिकल टेस्ट कब होगा, तो फिजिकल टेस्ट दोस्तों यहाँ पर डेट इसलिए नहीं दिया गया कि अभी देखिएगा तो बारिश का मौसम है, मैदान सब कुछ अगर सही रहता है, पानी नहीं जमा रहता तो उस अनुसार यहाँ पर सारा कुछ डिसाइड किया जाएगा। तो फिलहाल अभी जुलाई में कम चांस है, जुलाई में तो बिल्कुल नहीं होगा। वैसे आपको एक महीने पहले सूचना दे दी जाएगी। अगस्त में भी कम चांस है, फिजिकल जो होने का ज़्यादा चांस है सितंबर, तो सितंबर महीने में आप लोगों का फिजिकल होगा। वैसे आपके पास दो ढाई महीने का समय है, अगर आपका रिजल्ट हुआ है तो जम के आप फिजिकल का भी तैयारी कीजिए, साथ में बिहार पुलिस के लिए भी थोड़ा बहुत पढ़ते रहिएगा। इसलिए कि अगर इसमें फिजिकल में मान लीजिए आपका अच्छा परफॉर्मेंस नहीं होता है, छंट जाते हैं, तो अगला बिहार पुलिस तो है, कम से कम बिहार पुलिस में तो सिलेक्शन होगा। दोनों चीज़ आपको साथ लेकर चलना है। वैसे अभी आप फिलहाल फिजिकल पर ज़्यादा ध्यान दीजिए क्योंकि आपका रिजल्ट आया है, अगर आपका अच्छा फिजिकल सब कुछ जाएगा तो आपका मेरिट बन जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा, तो फिर आपको अगले वैकेंसी के लिए इंतज़ार ही नहीं करना पड़ेगा।
रही बात दोस्तों कटअप की, तो यहाँ पर देखिएगा इस बार फिर से csbc की ओर से कटअप नहीं बताया गया। यहाँ पर ये उम्मीद था कि चेयरमैन बदल रहे हैं तो फिर कटअप ये सब बताया जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जो पुराना पैटर्न था उसी अनुसार सब कुछ यहाँ पर हुआ है। तो कटअप की रही बात दोस्तों, तो अगर आपका अस्सी प्लस है तो आपका रिजल्ट होने का इसमें चांस है, बताया तो वैसे नहीं गया है। और आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ है कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आपका रिजल्ट हुआ है तो आप किस कैटेगरी से, general E W S, B C B C, S C S T, और अगर आप महिला है पुरुष है तो उस अनुसार अपना कट ऑफ बताइए। फिर हम आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में अभ्यर्थियों के राय के आधार पर आप लोगों को सभी कैटेगरी वाइज कट ऑफ सब कुछ बताने वाले हैं, जिससे आप बिहार पुलिस वाले जो छात्र हैं उस अनुसार अवेयर हो जाए और अभी से अच्छे से तैयारी कीजिए। तो यहाँ पर देखिएगा फिजिकल में आपको सभी डॉक्यूमेंट, अपना मैट्रिक, इंटर, फोटो पहचान पत्र, इसके बाद एनसीएल प्रमाण पत्र, बीसीबीसी वालों के लिए एससी एसटी, ईडब्ल्यूएस सभी प्रमाण पत्र आपको लेकर के जाना है। सभी डॉक्यूमेंट को आप तैयार कर लीजिए और यहाँ से रिजल्ट को लेकर सारा कुछ क्लियर हो गया। रही बात दोस्तों कटअप की, तो कटअप यहाँ पर इस बार फिर से नहीं बताया गया है, लेकिन csbc को बताया जाना चाहिए आप में से कौन-कौन चाहते हैं जब रिजल्ट दिया जाता है तो इसमें कट ऑफ सब कुछ बताया जाए, जिससे स्टूडेंट यहाँ पर क्लियर रहे कि मेरा कितना क्वेश्चन सही हुआ है और आप में से किसका किसका रिजल्ट हुआ है। अगर आपका रिजल्ट हुआ है तो कितना क्वेश्चन सही हुआ है, ज़रूर आप सभी कमेंट करके बताइए। सभी सफल अभ्यर्थियों को ढेर सारी शुभकामनाएँ।